नमस्कार सबीको आज हम कुछ ऐसे numbers का multiplication गुरनफल निकालेंगे जिन अंकों में सब्दों में संख्याओं में हमें कहा जाता है कि दो दो अंकों के गुना में जब एकाइं का अंकों का योग दस तथा दाइं के अंक समान हो तो यह special case होते हैं जब कभी हमारे पास जो number ऐसे होंगे जिन में जो इकाइं के जो अंक होंगे वो कुछ इस टाइप से होंगे के as 52 and 58 जिसमें इकाइं के अंकों का योग 10 है और यहां पर जो दाइं के अंक हैं वो बराबर है यदि हम इनकों कैसे मटबाए करेंगे तो हम इस property को यूज कर सकता है यदि हम यह लिखे पचास प्लस दो और फिर लिखे पचास प्लस आठ तो यहां पर जो हमारे पास extension होगी वो पचास इंटू पचास इस formula को लगा दे आपके पास क्या होगा पचास का वर्ग होगा प्लस पचास को किस से गुना करेंगे इनके दोनों के य यहां आपके पास जो ट्रम साइगी वो आपके आपास होगी पच्छिस सो और यहां इनका 10 और पान्स बी MBA हो जाएगा यह दूज होगा यहां के स्टान पर छेंगए दाई के स्टान पर यह एक के लिख देंगे और यह इनको जोड़ देंगे तो यहां जाएगा इस तरह '' 3016, अब हम कोई और संख्याल नहीं यदि as 63 into 67 है, तो क्या लिखेंगे इसको, हम इस पे अब trick यूज करते हैं, एक process तो यह हो गया, बट अब यदि हम इसी को किसी एक trick से यूज करें, तो क्या होगा, हम इसको फिर 50 नहीं लिखेंगे, यहां पर लिखें 5, 52 into 58 को यदि लिख करते हैं, एक यहां से simple इस property को यूज कर सकते हैं, as 5 into 5 25, then 2 plus 8 into 5, and यहां पर फिर last में लेते हैं 16, क्योंकि 8 2 जा 16 होता है, अब हम इसको लिखें, तो हमें क्या मिलेगा, 25 हो गया, then यहां पर करेंगे तो यह 50 हो गया, और यह 16, अब यदि हम इसको add करें, तो यहां पर 6 unit इस पर आएगा, 1 यहां add करेंगे, तो यह 51 होगा, और यह 5 को 25 में add करेंगे, तो 30 होगा, अब इसके लिए एक और trick हम यूज करते हैं, कि यह हमारे पास दोनों नंबर सेम हैं, और इन दोनों का sum 10 है, तो हम यहां पर करेंगे 5 के आगे 5 plus 1, 6 into 5, और इन दोनों का product यहां ल यह आपका 60 है, कोई दूसरा नंबर लेते हैं आप, as 63 into 67 देंगे, तो क्या होगा, 6 से आगे 6 plus 1 हुआ, into 6 हुआ, और 3 into 7, 21 होगा, means क्या लिखेंगे हम, 6 plus 1, 7, 7 से किजा 42 and 21, ऐसे यह दिए और नंबर लेते हैं, 89 into 81, तो आप यहां देखेंगे, कि 8 plus 1 into 8 और यहां, 1 और 9 का product होगा, वो होगा, 2 डिट में हमें लिखेंगे, तो यह लिखेंगे, अब यहां अंसर क्या होगा, 8 plus 1, 9, 9, 8 जा, 72 और यह दिस, इस तरह से आपके पास यह questions के solutions हो जाता है, तो आप किसी भी नंबर को ऐसे नंबर, जिन में base, या 10 प्लेस, 10 डिजिट या धाई के अंग बराबर हैं, और एकाई के अंगों का योग दस है, तो हम इस process से उनको मड़पाई कर सकते हैं, अब ऐसे ही कुछ और हम question लेते हैं, जिन में हमारे पास different different कुछ ना कुछ quality होती हैं, जिस से हमें यह calculation करना आसान हो सकता है, कि हमारे पास कहीं एकाई का अं next trick में हम बात करते हैं, कि ऐसी संक्याओं का गुनन फल जिसमें दो अंगों की संक्या हो और दोनों में एकाई के अंग समान हो, या दाए के अंग समान हो, या फिर दोनों ही समान हो, तो हम कैसे करेंगे, तो यहां सबसे पहले हम एक question लेते हैं, जिसमें एकाई के अंग समा हमारे पास 54 और यह 34 लेते हैं 54 और 34 में यहां ध्यान रखें कि यहां हम इनको ब्रेक कर सकते हैं यहां 30 प्लस 4 और इसको इस प्रॉपर्टी से एक्समेंट कर दें तो हमारे पास रिजल्ट क्या आएगा उसको हम यहां देखते हैं देखो 50 और इंटु 30 करेंगे तो फिप्टीन हंडे आएगा प्लस 4 से मटपै करें यदि हम इनको दोनों को एड कर दें और 4 इंटु 4 कर दें 16 तो यदि आपको याद हो या देख रहे हैं यह 80 वा और यह 320 हो जाएगा प्लस 16 अब इनको सबको हम एड करेंगे तो एकाई का स्थान पर एक आ गया दाई के स्थान पर यह 3 आ जाएगा लेकिन स्थान पर इनको एड करेंगे 15 और यह 3 तो यह 8 आएगा अब इसकी एक ट्रिक कुछ हम और देखते हैं कि यदि हम इनको इस नंबर को लें और यह देखेंगे कि 5 इंटो 3 कर दें 5 इंटो 3 मनलब दाई के अंको को मटपाई करते हैं फिर इंट दाई के अंको को प्लस करता हैं और जो समान अंक हैं विक्वल हैं उनसे मटपाई करता हैं और फिर इनको दोनों को मटपाई करता हैं 4 इंटो 4 16 कर दे इसको एक बाग और लिखेंगे तो आएगा 15 यहाँ आएगा पांच प्लस 38 आठ चोग 32 और यह रह जाएगा 16 जब हम इसको लिखेंगे तो एकाई का अंग तो छे है यहां आपके पास दैपका यह एक है और यह दो तो यह तीन आएगा और फिर यह तीन को फंदरिमाड क्या को लेना चाहें तो वो ले सकते हैं लेकिन यह ध्यान रखना का है क्या हम सेम हो एज 64 ले लो और यहां पर 74 ले लो तो 64 और 74 में क्या करेंगे देखिए 6 इंटू 7 सटेंगे अब यहां हम लिखेंगे इनको मटपर करेंगे 6 अब यहां पर वण चार करेंगे तेरे चोके बावन होता है, मैंने 52 हो गए और यह 16, अब इसका आंसर लिकेंगे तो क्या होगा, एकाई के इस्थान पर छे हो गया, दाएं के इस्थान पर यह एक और यह दो तीन हो जाएगा, यहां फिर आप करेंगे तो इसको 5 को 2 मैड कर देंगे, 7 होगा और यह 4 हो जाए दाएं के यंग बराबर हो, उर्ष पर देखते हैं, अब यह दि हम ले ले लेता है, 64 इन्टू 66 यह ले लेता है, तो यह 6 बराबर होगा, अब फिर यह प्रोपर्टी हम लेपलाइद करेंगे, तो क्या होगा, 60 प्लस 4 और यह 60 प्लस 6 हो जाएगा, इसको हम फिर रेक तो क्या होगा 60 x 60 plus 4 plus 6 करेंगे और 60 से मटपाई कर देंगे plus 4 x 6 24 कर देंगे यह आप इनको मटपाई करेंगे तो इस टाइप से आपको मिलेगा बट यहां 10 plus 60 600 हो जाएगा plus 24 अब आशर क्या होगा देखिए यह 4 unit पर हो गया 10 पर 2 हो गया और 100 पर यह 6 6 plus 2 और यह 4 होगी अब इसको आप फिर ट्रिक से यूज़ करते हैं तो ट्रिक क्या होगी यहां आपके पास 6 into 6 64 into 66 को करना चाहते हैं तो क्या होगा 6 into 6 हो गया फिर 6 into में किसको करना है 4 plus 6 को करना है और फिर 6 जो इकाई का अंक है 6 into 4 उनको मल्टपाई कर देना है हम इसको इस टाइप से लिखेंगे अब यह क्या हुआ हमारे पास देखेंगे थर्टी शिक्स हो गया यहां इनको करेंगे तो च्छह चार दस साट हो गया और यहां करेंगे चोबिस तो आंसर क्या लिखेंगे देखो एकाई के इस तांद पर आपका चार आ गया दाइं के इस इस में जोड़ देंगे तो यह 42 हो गया इस टाइब से आप इस कोशन को कर सकते तो क्या किया हम ने यहां पर एकाई के अंखों को एकाई के से बनपाई कर दिया और दाएं के अंखों के योग से बनपाई कर दिया और फिर जो एकाई के अंख पर था उनका गुना करके लिए अब यदि ऐसा कोई नंबर ले ले जिसक कि सारे अंक सेम हूँ यदि हम यह लेज दे हैं 66 इंटू 66 ले लेता है तो क्या होगा यहाँ पर 6 इंटू 6 36 होगा और फिर 6 इंटू 6 36 होगा आप इसको वेडिक मैट्स ट्रिक्स भी कह सकते हो तो तो उसी के पार्ट्स है यह जाएगा और 7 को इधार करेंगे तो यह 43 आएगा इस टाइप से आपके सारे नंबर्स का मृट्पिकेशन हो जाएगा अब यहां हमने क्या सिखा कि यदि आपके पास एक आई के अंक सेम हूँ तो हम मृट्पिक कैसे करें धाएं के अंक सेम हो तो हम मृट्पिक कैसे करें या फिर सारे नंबर्स सेम हो तब हम मृट्पिक कैसे करें तो हमने आज यह कुछ नंबर्स as a four tricks हमने सीखी कि ऐसे कैसे नंबर्स जिनके एकाएं के अंक समान हो जिनमें धाएं के अंक समान हो य इकाई का अंकों का योग दस हो और धाई के अंक समान हो तब हम उनकों कैसे मर्टप्लाई करते हैं ये हमने सीखाई